12 महीने तो पूरा दूध इसी ने पिया इसकी माँ का।
इसको पिला दिया बाका। जी जी, लगभग मुझे लगता है 1 लाख का तो दूध पी लिया होगा।
तैयार करी तो इसका अपने कांटे से तोला लीटर 17 लीटर प्रतिदिन का दूध निकाला इसका प्रतिदिन का रिकॉर्ड किया अपन ने, जिसकी सर्विस पे छोड़ा था तो कम से कम 150 भैंस हुई उससे, तो 1.5 लाख रुपए 1000 रुपये प्रति भैंस से लिए तो 1.5 लाख रुपए वो आए, जिसके बाद उसको अपन ने 1,16,000 में सेल किया था।
17 लीटर प्रतिदिन का। जी। जी जी।
पैसे कमाने के तो दो तरीके हमारे पास, या तो डिमांड पे अगर कोई बंदा खरीदेगा तो दे देंगे, नहीं तो इसके बच्चे तैयार करके लाखों रुपए में बेचेंगे।
जी। किसान भाइयों नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा पशुधन। मेरा नाम है संदीप सिंह और आज मैं आप लोगों को लेके आया हूं सबसे बेस्ट dairy farm पे, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे एक नंबर dairy farm है भैंस के मामले में। क्योंकि ऐसे भैंसे ना तो आपने हरियाणा में देखी होगी ना या फिर आपने पंजाब में देखी होगी, परंतु जिनके पास 1, 2 या फिर 4-5 सीमित भैंसें होती हैं, इस dairy farm पर एक ही खूंटे पे आप लोगों को 50 भैंस से ज़्यादा भैंसें देखने को मिलेगी और सारी की सारी जो भैंसें हैं वो एक से बढ़कर एक क्वालिटी हैं। ये जो कचड़ी आप मेरे पास देख पा रहे हो, इसकी उम्र है अभी मात्र 16 महीने। 16 महीने की कचड़ी है और 4 बार ये हीट में आ चुकी है। हाइट और लेंथ इसकी आप देखें तो पीछे से इसको दिखाओ, ये क्वालिटी इसकी आप देखो, ये मांस इसके ऊपर आप देखो, ब्रीडिंग का काम है पूरा का पूरा। चलिए वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं, चलिए आ जाइए। काफ़ी सारे लोगों का सवाल होता है कि हम लोग dairy farming कैसे करें, तो इस वीडियो में आप लोगों को जानने को मिलेगा कि आप dairy farming में कैसे सफल हो सकते हैं, क्या कुछ आप लोगों को भैंसों को खिलाना चाहिए। तो वीडियो में आप लोग बने रहना। वीडियो पूरा देखने के बाद अगर आपके मन में कोई सवाल रह जाता है कि आप लोगों को इस वीडियो में जानकारी नहीं मिली, तो वो आप लोग कमेंट में लिखना, उसका जवाब मैं आप लोगों को ज़रूर दूंगा। ठीक है, ऐसी भैंस से आप लोगों को मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। बहुत सारे लोगों को मानना है कि dairy farming में तो नुकसान होता है, तो फिर ये लोग क्यों कर रहे हैं? आप लोग समझो कि नुकसान क्यों होता है, क्या इसका कारण है, कैसे हम इससे निजात पा सकते हैं। मेरी यही कोशिश रहती है कि मेरे किसान भाइयों को कम समय में बहुत ज़्यादा अच्छी जानकारी मिल सके, इसलिए मैं आपके लिए अलग अलग dairy farm पे जाता रहता हूँ। तो अगर आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि सब्सक्राइब करना के कोई पैसे नहीं है और आप लोगों को इसके बदले में बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ मिलेगी। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो जी सर जी नमस्कार।
नमस्कार जी, नमस्कार।
जी, आप सबसे पहले अपना परिचय दें लोगों को।
मेरा नाम गंगा सिंह सोलंकी, फर्म श्री बालाजी पशु dairy farm सातल खेड़ी, तहसील बानपुरा, जिला मंदसौर। और सभी पशुपालक भाइयों को राम राम, सभी दर्शक भाइयों को राम राम, सभी किसान भाइयों को राम राम।
जी जी। तो आप सबसे पहले हमें बताएं कि जो हम आपका dairy farm देख पा रहे हैं ये कब से कर रहे हैं आप?
जी जी, ये 8 मार्च 2018 से स्टार्ट किया, जो नई शुरुआत मुर्रा नस्ल से। पहले अपने यहाँ देसी पशु थे और 5 मार्च 2018 से मुर्रा नस्ल पे काम स्टार्ट किया अपन ने।
जी जी। 5 मार्च 2018 से आप लोग शुरू कर रहे हैं।
18 से स्टार्ट किया इसको मुर्रा नस्ल से।
जी जी। पहले आप जो पारंपरिक हमारी नस्लें होती हैं।
वो 40 साल से था, पुराना काम 40 साल से चल रहा था, पर वो देसी नस्ल का काम था, देसी नस्ल के पशु थे।
जी
तो अब अपन ने मुर्रा नस्ल पे काम किया इस पे।
जी जी। तो कितने पशुओं से आपने शुरू किया होगा?
मैंने 20-22 पशु से स्टार्ट किया था इसको। पहले कुछ तो पहले के थे और फिर स्टार्ट किया तो 20-22 पशु से स्टार्ट किया था। अब धीरे धीरे 90-95 तक पहुंच गया था। फिर अभी सीजन पे सेल करी है, 30-40 अभी सेल कर दी थी। बछड़े और पहाड़ियाँ, कुछ भैंसें भी सेल करी थी, उम्र वाइज सेल करनी पड़ती है, तो वो करी थी।
हाँ हाँ।
तो अभी भी 50-55 जानवर छोटे बड़े करके अपने पास उपलब्ध हैं, अभी भी है
50-55 जानवर अभी भी हैं। ठीक है। तो जब आपने शुरू किया था dairy farm तो पशु कहाँ से खरीदे थे?
जी। पशु मैं तो सारे हरियाणा से लाया था जी।
हरियाणा से लाए थे।
जी।
कैसे कुछ आपने सिलेक्ट किए पशुओं को?
देखो वहाँ जाके रुके, दूध निकाला, देखा, एक एक दो दो दिन घूमे इधर उधर, और फिर अपन को जो पशु पसंद आए, नई जनरेशन के ही पशु खरीदे अधिकतर। पहले ब्यांत, दूसरी ब्यांत के, तीसरी ब्यांत के नई जनरेशन के पशु लाए थे और सारे ही पशु अच्छे मिले और अच्छा काम किया।
जी जी। तो हम एक चीज़ आपके फार्म में देख पा रहे हैं कि अक्सर लोग हरियाणा में भी dairy farming कर रहे हैं, पंजाब में भी कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा नाम है उन लोगों का, और उन लोगों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि इस ब्रीड को उन्होंने विकसित करके पूरे देश में इस ब्रीड को पहचान दिलाई है।
जी जी। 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 जी।
तो लेकिन ऐसी भैंसें तो हम लोगों ने हरियाणा में भी नहीं देखी है, क्योंकि ऐसी भैंसें होती हैं बट एक खूंटे पे 50-55 भैंसें आपको इस क्वालिटी की मिलना असंभव है।
जी। जी। जी।
तो ऐसी क्वालिटी कैसे है आपके फार्म पे इस भैंस की?
हम दूध पे दूध कम निकालते हैं और बछड़ियाँ तैयार करते हैं। ब्रीडिंग का काम है हमारा।
जी जी।
तो हम पशु को, इनको जो बछड़ियों को दूध ज़्यादा पिलाते हैं और शुरू से इनको बांट वगैरह अधिक देते हैं। तो ब्रीडिंग का काम है तो आपको पता है जी कि अगर बच्चे सही तैयार नहीं होंगे तो बिकेंगे कैसे फिर।
जी जी।
तो इनको जो है खुराक में पूरी डाइट प्लान तरीके से करते हैं। तो उससे आप ये बच्ची देख रहे हो 16 महीने की है और आज आपको मैंने दिखाया था अभी है संदीप भी है, चौथी बार हीट पे आ गई।
जी जी। मैंने खुद जब मैं आया था सुबह इनके फार्म पे, अभी लगभग आप घड़ी में देख सकते हैं जो टाइम है वो है 3:45 का, यानी कि ये देखो आप को 3:45 अभी बजे हुए हैं। और जब ये कटड़ी हमने सुबह देखी थी तो हीट में थी। आज तारीख कितनी है?
आज तारीख 18/12/2022।
18 तारीख है 2022। तो आज वापस से कटड़ी हीट में आई है।
जी 16 महीने की जी।
उम्र कितनी बताई आपने? 16 महीने। इसका एक शॉर्ट वीडियो हमने बनाया था लगभग 5-6 महीने पहले, जो कि आप लोगों को हमारे ही चैनल पे मिलेगा, जो कि गर्मी का मौसम था उस टाइम पे हमने वीडियो बनाया था, तब भी इसको हमने दूध पीते हुए आप लोगों को दिखाया था।
अभी 15 दिन पहले ही दूध छोड़ा इसने।
15 दिन पहले ही दूध छोड़ा है। तो ये क्वालिटी आप लोग देखें, क्योंकि बहुत सारे लोगों का तो ऐसा मानना होता है कि अगर हम दूध बछड़ियों को पिला देंगे तो हमें नुकसान हो जाएगा। क्या मानना है आपका इस टॉपिक के ऊपर?
नहीं सर, दूध नहीं पिलाएंगे तो बच्चे कहाँ से तैयार होंगे, वो तो हो ही नहीं पाएंगे ना। दूध तो पिलाना पड़ेगा। और इसको तो हमने बहुत अधिक दूध पिलाया। इसकी माँ का जो है 8.5 लीटर प्रति टाइम का दूध था, यानी कि 17 लीटर दूध था प्रतिदिन का। तो 2 से 3 महीने दूध निकाला था, जिसके बाद सारा दूध इसी को पिलाया।
अब इसकी माँ कौन सी है?
इसकी माँ ये वाली पीछे, आपके पीछे अभी गया भी नहीं है, दूसरे ब्यांत में।
ये है,
ये फर्स्ट टाइमर की बच्ची है।
ये फर्स्ट टाइमर है जो कि ये देखो अभी अभी इसके पास देखो, ये हाइट देखो इसकी, ये भैंस में और इस कटड़ी में आप कोई अंतर नहीं निकाल पाएंगे अगर अच्छे से देखेंगे तो।
ये इसकी माँ जो फर्स्ट टाइमर भी आई थी,
देखो 6 दांत इसकी माँ है, अभी फर्स्ट ब्यार की थी,
दूसरे ये फर्स्ट ब्यांत की बच्ची है, अब दूसरी ब्यांत में गया भी नहीं।
अब यह भैंस दूसरी बार भी आएगी। तो अगर आप लोग पूरे तन मन से, पूरी लगन के साथ और एक मेहनत के साथ में अगर आप लोग dairy farming करते हैं तो ये रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलता है। देखो बहुत सारे लोग दिखाते हैं कि पीठ पुट्ठे, अभी ऐसे पीठ पुट्ठे, ये देखो हाथ तो बिल्कुल छोटा सा लग रहा है भैंस के ऊपर ये, तो ऐसे पीठ पुट्ठे और इस क्वालिटी के पशु तो आपको शायद ही मिलेंगे, एक dairy farm पर तो मिलना आपको नामुमकिन है। और दूसरी बात कि ये अभी पशु खरीद के नहीं लाए हैं, है ना, सारी की सारी जो बछियाँ हैं, जो पशु हैं, उन्होंने यहीं पे तैयार किए हैं।
नहीं, सारी बच्चे यहीं तैयार करी।
ये देखो, तो अगर मैं हाँ
ये फर्स्ट लैक्टेशन की है और 18 महीने उम्र है इसकी जी।
18 महीने इसकी उम्र है। ये देखो, जैसे कि आपने बताया कि आप लोग ब्रीडिंग पे ध्यान देते हैं, डाइट प्लान क्या रहता होगा इन भैंसों का?
इनको गेहूं का दलिया, बिनौले की खल, गुड़, अलसी का तेल सारा मिक्स करके दोनों टाइम खिलाते हैं। और हम अधिकतर हरा चारा खिलाते हैं इनको।
हरा चारा इनको ज़्यादातर खिलाते हैं।
हाँ, सूखला नहीं खिलाते, भूसा नहीं खिलाते इनको, सारे पशुओं को हरा ज़्यादा खिलाते
गेहूं का भूसा तो सिर्फ इनको जो हरा चारा है उसमें मिलाकर दिया जाता है, जो कि ये इनका ओवरव्यू है पूरा का पूरा। ये
हैं। ये भी दूध के दांत की अभी 4 महीने की अभी नहीं,
देखो इसकी क्या उम्र होगी?
ये 20 महीने
20 महीने इसकी उम्र है। देखो एक एक जो भैंस है यहाँ पर एक से बढ़कर एक क्वालिटी की आप लोगों को मिलेगी। सर अगर कीमत की मैं बात करूँ आपकी भैंसों की नॉर्मल क्या प्राइस रेंज होती है?
जी। 1,30,000 से स्टार्ट है, तो 3 साढ़े 3 लाख तक की पशु है अपने।
अच्छा, 3-3.5 लाख तक का पशु आपके खूंटे पर है जी।
हाँ है।
ये जो 25-25 लाख की भैंसें बिकती हैं, 18 लाख की भैंसें बिकती हैं, इनके बारे में क्या मानना चाहेंगे, इनकी क्या क्वालिटी होती होगी? और
देखो सर, ये तो क्वालिटी तो अपन उनके बारे में तो क्या बता सकते हैं यहाँ बैठे बैठे, पर यह है कि उनका दूध रिकॉर्ड हो सकता है अपने फार्म पर 24 लीटर तक की भैंस है प्रतिदिन की, हो सकता है अगर कोई 30 बता रहा या 32 बताता, हो सकता है उनकी रेट हो सकती है, क्योंकि मेरा मानना यह है कि दूध तो खिलाने पिलाने से बढ़ता है, नस्ल अगर है तो अगर अच्छा खिलाएंगे तो दूध तो आएगा।
जी।
क्योंकि मैं हरियाणा से पशु लाया तो वहाँ मैंने 7-8 लीटर प्रति टाइम का पशु खरीदा था, जो मेरे फार्म पर 11-12 लीटर तक दूध दिया उनने।
जी जी।
अब ये तो अपने खिलाई पिलाई पर है, क्योंकि अपन ने वहाँ 14-15 लीटर की भैंस ही खरीदी थी वहाँ से, जो अपने फार्म पे 20-20, 22-22, 24-24 लीटर दूध अपन ने यहाँ पे निकाला उन पशुओं का।
अच्छा अच्छा।
हाँ, और उनकी जो कटड़ी अपन ने तैयार करी तो फर्स्ट टाइमर कटड़ियों का 8 से 9 लीटर दूध तो अपन ने टाइम का यहाँ निकाला। जैसे ये कटड़ी जो आप देख रहे हैं, ये छोटी सी बच्ची लाया था मैं, रमेश बेनीवाल लाडो भैंस के मालिक से, लाडो भैंस के मालिक से ये छोटी कटड़ी अपन लाए थे और इसको अपन ने अपने यहीं तैयार करी।
अच्छा अच्छा।
अपने यहाँ तैयार करने पर इसने जो बच्ची को जन्म दिया, बच्ची को तैयार करी तो इसका अपने कांटे से तोला लीटर 17 लीटर प्रतिदिन का दूध निकाला इसका, प्रतिदिन का रिकॉर्ड किया अपन ने, जिसके
17 लीटर प्रतिदिन का। जी। और आप बता रहे हो कि आपने शुरू के 3 या 4 महीने दूध निकाला, बाकी सारा का सारा दूध इस बछड़ी ने पिया।
इसी ने पिया।
कितने रुपए का दूध पी गई होगी अब तक?
सर अभी ये बछड़ी जैसे 15 महीने दूध दिया इसने, 15 महीने दूध दिया तो आप मान लो 3 महीने 4 महीने अपन ने दूध निकाला, 12 महीने तो पूरा दूध इसी ने पिया इसकी माँ का।
इसको पिला दिया बाकी। जी जी। लगभग मुझे लगता है 1 लाख का तो दूध पी लिया होगा।
1 लाख से ऊपर पहुंच गया होगा जी। देखो मोटा मोटा मान लो आपकी 7 लीटर 14 लीटर, 14 लीटर से आप लगा लो 50 से 700 रुपये रोज़ का, 2100
जी जी। हाँ, तो वो बाकी हिसाब किताब आप करते रहना, मैं आप लोगों को वीडियो में बता देता हूँ कि ये कटड़ी अभी 15 दिन पहले भी दूध पी रही थी, पूरा का पूरा जो ब्यात है वो भैंस का इस कटड़ी ने पिया है।
जी।
अब इसकी कीमत आप क्या करना चाहोगे?
इसकी 4.5 लाख डिमांड है
4.5 लाख रुपए इसकी डिमांड है।
जी।
जी जी। तो क्या क्या लगता है आपको, पैसा आएंगे इसके?
आराम से आएंगे।
कैसे कमाओगे इससे इतने पैसे आप?
पैसे कमाने के तो दो तरीके हमारे पास, या तो डिमांड पे अगर कोई बंदा खरीदेगा तो दे देंगे, नहीं तो इसके बच्चे तैयार करके लाखों रुपए में बेचेंगे
जी। आप मुझे बता रहे थे कि मैंने इस कचड़ी के 4 लाख रुपए मांगे, 4.5 लाख रुपए आपने मांगे, ठीक है।
जी। 4.5 जी
कोई बंदा बोलता है कि भाई 4.5 लाख रुपए की भैंस को लेकर क्या करेंगे?
जी
आप बोल रहे हो कि आपने इसे 1.5 लाख का दूध पिला दिया है, फिर इसका दूध जो आपने पिलाया है कैसे वसूल होगा वो दूध, कैसे कीमत पूरी करोगे?
जी जी। इसके जो बच्चे आएंगे ना, वो छोटे बच्चे 1 लाख रुपए में इसकी कटड़ी बेचेंगे।
हाँ हाँ हाँ।
पहले ब्यांत में इसकी कटड़ी बेची 1 लाख की, फिर दूसरे ब्यांत की फिर 1 लाख की, ऐसे करके इसके बच्चे बेचेंगे ना एक एक 1.5 लाख में।
कम से कम अगर आपने 3 बच्चे भी इसके बेच लिए, बुल होगा वो भी 1 लाख से कम का नहीं बिकेगा।
जी नहीं बेचेंगे।
2 बछड़ियाँ अगर इसने दे दी तो वो भी 2 लाख की आपकी हो गई, 3 लाख तो वो पूरे हो गए और बाकी 1.5 लाख रुपए की भैंस आपकी फिर बिक जाएगी।
बराबर। हाँ ये तो 4.5 लाख तो हमने मानस बना लिया, इसको 4.5 से कम नहीं देना है। और हाँ, मैंने एक बच्चा था मेरे पास जोटा, तो उसकी मैंने 2.5 लाख रुपए डिमांड रखी थी, तो यहाँ 2.5 लाख रुपए ऐसे नहीं लगे, तो फिर अपन ने उसका जो है सर्विस पे छोड़ा था, तो कम से कम 150 भैंस हुई उससे, तो 1.5 लाख रुपए 1000 रुपये प्रति भैंस से लिए, तो 1.5 लाख रुपए वो आए, जिसके बाद उसको अपन ने 1,16,000 में सेल किया था।
आपने कमाए पहले ऐसे पैसे? जी जी। जी जी। गजब। अब ये देखो दोस्तों, लोग मानते नहीं है कि पशुपालन में आपको कमाई कैसे होगी। लोगों ने ऐसे इसको एक शेयर मार्केट की तरह समझ लिया है।
जी।
आप लोगों को मैं बता दूं, किसान जो धंधा करता है वो कोई सट्टेबाजी या फिर ऐसा शौक नहीं है। आप लोग देखें कि इस बेस जो भी भैंस है इनके कोटे पे बंदी है, क्या कमी आप लोग बताओगे, क्या कह के इसका पैसा नहीं दोगे। एक एक क्वालिटी आप लोगों को जो पशु में दिखाई देगी, मुंह मांगी जो कीमत है वो लोग देकर जाते हैं यहाँ पर पशु देखने के बाद। तो आपने जो गांव बताया आपका है सातलखेड़ी, एमपी के अंदर।
सातलगढ़ी जी, एमपी के अंदर बॉर्डर पे है, भवानी मंडी के नज़दीक लगा हुआ।
जी। हरियाणा में तो ऐसे पशु आपने देखे होंगे बहुत सारे, लेकिन एमपी के अंदर तो पूरे एमपी में बोलूँगा मैं, हो सकता है किसी के पास हो, बट मुझे लगता है मैं भी पूरे एमपी में घूमा हुआ हूँ, हरियाणा भी मैं गया हूँ, ऐसे पशु तो आप लोगों को पूरे एमपी में नहीं मिलेंगे, ना कहीं पे मैंने देखे हैं, क्योंकि हेल्थ हाइट इतने पशुओं की इतनी मेंटेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। तो एक बार आप हमें इनका डाइट प्लान बताएं थोड़ा सा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम डेयरी में।
ये अभी तो क्या भैया खुले में कर रखे पशु, सर्दी का टाइम है, तो अभी क्या हरा ज़्यादा खा रही है बरसीम वगैरह, तो इनको जो पेशाब है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो इनको ये दिन में 1-2 बार अलग अलग जगह स्थान पे बांधते हैं।
हाँ हाँ। जी जी। बांधना पड़ता है। हाँ हाँ
अभी रात में जो आप देख रहे हो टेंट वाली व्यवस्था कर रखी है, तो रात में इसमें बांधते हैं, सुबह इनको खुले में रखते हैं, जो इनकी स्क्रीन भी ख़राब नहीं हो और इनको धूप भी मिले।
हाँ हाँ जी।
अब ये देख रहे हो दूसरे टाइम की जाबिन जोटी है, 15 से 20 दिन लेगी ब्याने को। देखो आप
ये देखो दूसरे भी हाथ में ही है। कितने दिन और लेगी बच्चे को देने में?
15 से 20 दिन और लेगी
15-20 दिन और ये भैंस लेगी।
जी।
कितनी उम्र होगी लगभग?
इसकी उम्र होगी लगभग अभी ये 6 दांत है,
4 साल हम मान सकते हैं।
4 साल का है।
ये देखो
पिछले ब्यांत में 18 लीटर प्रतिदिन का दूध था इसका, फर्स्ट ब्यांत में 18 लीटर।
जी, फर्स्ट में हाथ में 18 लीटर। कैसे मानूं?
वो तो हम निकाल के बता देंगे आपको, 20 दिन बाद आ जाना, इस बार 22 निकाल देंगे,
क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे विश्वास नहीं करते हैं। मान लो मैंने तो देखा है मेरी आंखों से।
नहीं तो हम तो जी।
देखो मैं लोगों को बोलता हूँ कि एक गाय ने 60 लीटर दूध दिया, लोग बोलते हैं कि पागल बना रहा है। ठीक है, 60 किलो तो लोगों की गाय में वजन होता है बहुत बार।
जी।
तो ब्रीडिंग का फर्क होता है, सारा का सारा दूध जो है नस्ल में होता है। तो आप लोग इस भैंस को देख के आकलन लगाओ कितना वजन भैंस का होगा, कितना डाइट। अब देखो लोगों की भैंसों को ऐसे खाना मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, ये भैंस इसको डोल रही है। देखो तो आपने बताया 18 लीटर दूध दिया है
फर्स्ट टाइमर में 5-6 झोटियाँ तैयार करी थी, उसमें से 6 में से 5 ने तो 8.5-9 लीटर दिया था, एक ने 6 लीटर दिया था जो हमने सेल कर दी थी। बाकी जो अच्छी क्वालिटी की जो ज़्यादा दूध वाली थी वो सब अपने पास ही है। एक तो वो उधर देख सकते हो आप, ये वाली है, एक वो सामने दूसरे 4 दांत में अभी ये दूसरी बार में ताजे ब्याई है अभी 4 दांत में।
तो आप हमें इनका डाइट प्लान बताएं कि दिन भर में क्या खिलाते हैं?
ये सुबह तो आप देख रहे हो सूखा जो चारा है वो गोदाम, हाँ वो गोदाम में रखा हुआ है जो सुबह उनको वो पुल्ले खिलाते हैं।
पोवाल जिसे बोलते हैं। हाँ।
जिसके बाद अभी ये जो आप इधर देख रहे हो ये जो तपेला है, गेहूं का दलिया इसमें है, अभी बिनौला की खल मिलाएंगे और अलसी का तेल और गुड़ मिक्स करके इनको बांटे में दोनों टाइम बांटे में खिलाते हैं।
एक बार और आप हमें बताएं। चलो एक काम करो, वो जो खिलाते हैं आप थोड़ा बहुत हमें लाकर दिखा सकते हैं किसी इसमें? हाँ, किसी को बोलेंगे, किसी को बोलूँगा मैं कि मैं स्क्रीन में भी आप लोगों को लगा दूंगा यहाँ पर, जब भैंस खाती हुई रहेगी तब।
हाँ दिखा तो देंगे, अभी क्या मिक्स नहीं किया ना सर।
ठीक है, क्या क्या बताइए आपने चीज़ें? एक तो गुड़ है,
गुड़ है, अलसी का तेल है, बिनौला कपासिया की जो खल आती है खल, और गेहूं का दलिया जी, और थोड़ा सा मेथी का दलिया साथ में जी
कपासिया खल, हाँ, गेहूं का दलिया, मेथी का दलिया, ताकि जिससे कैल्शियम और सारा कुछ उनकी पूर्ति हो जाए जी।
जी
तो और अगर एक भैंस, जैसे कि यही भैंस है, आप बता रहे हो कि ये भी प्रेग्नेंट है, इसको भी ये दाना दिया जाता है?
जी जी। 12 महीने दिया जाता है, चाहे दूध दो चाहे मत दो, ड्राई पीरियड में भी वही मिलता है जो ताज़ा ब्याने के बाद मिलता है।
अच्छा अच्छा, कितना दाना देते होंगे लगभग?
हाँ ड्राई पीरियड में थोड़ा सा कम रहता है, बाकी ताज़ा ब्याई में ज़्यादा रहता है। गीला अगर वजन देखो तो आप 5 किलो के समथिंग रहता है गीला वजन
अच्छा अच्छा, प्रेग्नेंट को, ताजे ब्याई को, ठीक है।
ताज़े ब्याई को। प्रेग्नेंट को 4-4.5 किलो रहता है एवरेज है।
हाँ, लगभग एवरेज है वही अंदाजा आता है। मैं जब बहुत सारी बार जब जाता हूँ डेयरी में, dairy farm में, तो लोगों का मानना होता है कि जो पशु हमारा है उसको ऐसे तोल तोल के खाना खिलाना चाहिए कि
नहीं, हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता है, तोल के खाना नहीं खिलाते हम तो भर पेट देते हैं इनका, जिसकी कैपेसिटी जितनी है उतना खा लेती है, और हमें भी पता है कि इसकी कैपेसिटी कितना है और कितना खाएगी।
हाँ।
अब ये सेकंड टाइम में 6 दांत जोटी है, और थन की क्वालिटी वगैरह इसकी आप देखो, अडर वगैरह देखो, आपको भी लगेगा।
कितने दांत हैं?
6 दांत
6 दांत हैं। देखो थनों की गैप देखो इसकी, अडर जो है पूरा आगे तक फैला हुआ अडर है। ये देखो, लगभग यहाँ पर 1.5 लाख से कम की कोई भैंस नहीं है इनके खूंटे पे। ये भले एवरेज अगर प्राइस भी आप जोड़ेंगे तो 1.5 लाख से ज़्यादा ही होगी, पर कम नहीं होगी। तो वो तो आपने बता दिया कि इनको भरपेट यहाँ पर दिया जाता है। ये जैसे मान लो कि कोई भैंस 5 लीटर दूध दे रही है, कोई 8 दे रही है, दाना तो सेम होगा।
जी सेम सेम है। इसका है 22 लीटर दूध अभी कांटे का तोला, आप शाम को ही 11 लीटर शाम को 6 बजे तोल लो इसका।
जी जी। तो आप थोड़ा इधर आइए।
आप हमें ये बताओ कि अगर कोई बंदा नया dairy farm करता है, कैसे शुरू करना चाहिए उसे?
जी जी, नया dairy farm शुरू करने के लिए उसको सबसे पहले तो कम पशु से स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि अनुभव के अभाव में ज़्यादा पशु से स्टार्ट करेगा तो उसको नुकसान लगेगा। एक तो कम पशु से स्टार्ट करे और पशु की जनरेशन नहीं होनी चाहिए, फर्स्ट ब्यांत सेकंड ब्यांत वाला ही ले, ज़्यादा उम्र का पशु नहीं ले।
जी जी। पशु खरीदते समय किन बातों का ध्यान रखे बताओ?
पशु खरीदते समय ये भैंस है, अभी आप देख रहे हो इसका अडर कितना साफ है, कितना बढ़िया अडर है, थन की क्वालिटी, थनों की गैप देख लो आप बीच में है, कितना बढ़िया थन है और कितनी दूरी पे थन है, लेफ्टी कितनी शानदार है।
जैसे कि यही भैंस है। हाँ, ये देखो बिल्कुल, अगर इधर मैं कैमरा रखूँ ये, अब आपको उधर के थन दिखाई नहीं देंगे। ये देखो बिल्कुल जो समान मात्रा में जो दूरी है थनों में वो है।
मैं इसको आपको खोल के भी दिखा दूं एक बार,
अब इसको, हाँ चलो ठीक है, ये देखो ऐसे आप आकलन लगाए पशुओं का कि बेस्ट पशु आप लोगों को कैसे खरीदना है। ये देखो खोलकर आप लोगों को दिखाई जा रही है।
इसका अडर दिखाओ आप पीछे से।
ठीक है ठीक है, चलो ये देखो शानदार क्वालिटी आप लोगों को हर एक भैंस में देखने को मिलेगी। ये नहीं कि भाई इसको ही छोड़ के दिखाया जा रहा है, बाकी जो सारी भैंस हैं वो इससे भी बढ़ के हैं, तो आप लोग ऐसे दिखाएं। अब पशु का जो आकार होता है वो भी आपका बड़ा होना चाहिए अगर दूधारू पशु है तो।
दुधारू पशु हो तो आकार भी बड़ा होना चाहिए और सारी चीज़ें अच्छी होगी तभी पशु दूध दे पाएगा।
जी, आप लोग पशु देखकर कैसे पशु खरीद सकते हैं वो वीडियो भी मैंने एक पूरा पूरा वीडियो उसी टॉपिक के ऊपर बनाया है, लगभग 7-8 मिनट का। तो वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं जिसमें कि आप लोगों को पता चल जाएगा कि पशु हम लोगों को कैसे खरीदना है। वो वीडियो मैं स्क्रीन पे भी लगा दूंगा उसका फोटो, या फिर आई बटन में आप लोगों को लिंक भी दे दूंगा। तो ये भी हो गई हमारी पशु खरीदने की बात। अब जब नया पशु लाता है तो जैसे कि हरियाणा से कोई पशु लेके आया या फिर आपसे लेके गया, तो घर जाके कैसे मैनेजमेंट करना है उसका?
एक तो पूरी तरह इस पर खाना पीना जो है बराबर खिलाना चाहिए और साथ साथ दवाइयों का भी उपयोग करना पड़ेगा। नया बंदा है, पशु नई जगह गया तो चारा कम खाएगा तो उसको लिवर टॉनिक वगैरह, लिवर टॉनिक भी देना ज़रूरी है। लिवर टॉनिक साथ में पाउडर, डाइजीमेक्स पाउडर है या हिमालय बतीसा है, सारी चीज़ें देगी, भूख खुलेगी जानवर की। दूसरी जगह सेट होने में पशु टाइम लेता है। कोई भी बंदा पशु घर ले जाने के बाद तुरंत ही उतना दूध निकालेगा तो पशु दूध नहीं देगा।
जी जी।
दूसरी जगह पशु को सेट होने में 10 से 15 दिन लगते हैं। बहुत सारे भाई हमारे यहाँ से भी पशु ले जाते हैं, 4 दिन 5 दिन में वो घबरा जाते हैं कि आपने बोला उतना दूध नहीं दे रहा, ये नहीं हो रहा। तो पशु कहीं भी सेट होता है तो 10 से 15 दिन लेता है। मैंने बहुत सारी भैंसें बेची तो यहाँ 8 लीटर दूध निकाल के दिया। उन भाइयों के घर पे सेट होने के बाद बहुत सारे भाइयों ने अभी 11-11 लीटर दूध निकाल रहे हैं, जिनके फ़ोन आते हैं कि आपने हमारा भला कर दिया, हमको ऐसी भैंस दी जिसका 22 लीटर प्रतिदिन दूध हमारे यहाँ उत्पादन हो रहा है।
जी जी।
तो ऐसी बहुत सारी जगह भैंसें गई अपनी।
जी जी।
तो वो तो उनको क्या कि अपने बराबर अगर खुराक करेंगे तो वहाँ पे भी पशु दूध देगा, और अगर वो खुराक नहीं करेंगे, शौक में ले जाएंगे और शौक शौक में ले जाके घर बांध देंगे तो भैंस का दूध कहाँ से आएगा।
देखो दोस्तों, लोग जब भी नया dairy farm शुरू करते हैं सबसे पहले तो उनका ये मकसद ये होता है कि हमको dairy farm शुरू करना है। जैसे कि कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहा हो आदमी, इसे आप बिजनेस कम और एक चाव या फिर लगाव ज़्यादा से ले, क्योंकि जैसे कि कोई dairy farm शुरू करता है सबसे पहले शेड बनाता है, लाखों रुपए शेड पे बर्बाद करने के बाद वो पशु खरीद के लाता है, फिर शेड का खर्चा भी वो dairy farming में जोड़ता है कि मैंने dairy farming इतने लाख रुपए से शुरू की, जबकि पशु तो हैं सारे के सारे 3 लाख रुपए के, शेड पे खर्चा हो गया 8 लाख रुपए का। अब बोलेगा 11 लाख रुपए से मैंने dairy farming शुरू करी, मुझे सारा का सारा नुकसान हो गया।
जी। जी।
जबकि मेरे हिसाब से तो आप लोग 1 लाख रुपए का शेड बनाए बिल्कुल कच्चा।
जी।
जैसे कि इन्होंने यहाँ पर देखो बांस का बना रखा है, देखो कितना शानदार लग रहा है देखने में, पूरा नेचुरल है।
जी।
ठंड में ठंड नहीं लगेगी, गर्मी में गर्मी नहीं होगी। और पशु लेके आए आप कम से कम 10 लाख रुपए के, फिर देखो आपका बेनिफिट।
जी।
मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप बड़े स्तर से शुरू करें, भले आप लोग 2 लाख से शुरू करें, बट शेड पे तो खर्चा बिल्कुल ना करें शुरू में तो।
फर्स्ट बार में अगर सेट में खर्चा कर देंगे तो फिर बाद में पशु नहीं ला पाएंगे, क्योंकि पैसे सीमित रहते हैं।
जी जी।
और शेड पे तो धीरे धीरे अपना को लग गया कि अपना पशु सही आ गया है, तो धीरे धीरे आप शेड पे खर्चा करो, धीरे धीरे फिर आप जो है दूध पे व्यवस्थित बेचने में सारी चीज़ों में खर्चा करो। पहले एक बार पशु व्यवस्थित लाने चाहिए। जैसे आप देख रहे हो ये 4 दांत जोटी दूसरी बार की ब्याई हुई, ये वाली जो आप देख रहे हो ये 4 दांत, उम्र इसकी लगभग 3.5 साल होगी, 4 दांत है और दूसरी बार ब्याई हुई है।
जी जी। देखो अब हाइट लेंथ आप इनकी देखो, आप थोड़ा पास जाओ तो उसके, ये देखो पूरा जो हाइट जो होती है ना नॉर्मल आदमी की, वो होती है लगभग 5 5.5 फीट 6 फीट।
और
अब वो देखो लगभग 4.5 फुट से ऊपर तो भैंस है। ये देखो
अडर की क्वालिटी वगैरह शानदार है।
सारी की सारी भैंस पूरी शानदार है, आप लोग कोई कमी नहीं निकालते। देखो ये देखो, ये देखो काफ़ी भारी भरकम सुडौल शरीर है भैंस का। ठीक है ठीक है, हम नए नए हैं dairy farm में तो पशु सारे थोड़े ऐसे चौकन्ने हो रहे हैं, बट आप लोग खर्चा कम से कम करने की कोशिश करें, ठीक है।
ये भी दूसरे ब्यांत की है, इसका भी अडर साफ सुथरा, थन की क्वालिटी साफ सुथरी, थनों की बीच की गैपिंग आप देखो बिल्कुल शानदार गैपिंग।
देखो, हाँ ये देखो, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, टाइम अभी हो रहा है लगभग 4 बजे और हम वीडियो शूट कर रहे हैं। अभी दूध निकलने में लगभग कितना टाइम बाकी होगा?
2 घंटे
2 घंटे अभी बाकी हैं, ठीक है।
जी।
ये भैंस देखो आप कितना भारी भरकम।
ये दूसरे ब्यांत की ड्राई बाखड़ी है अपनी, अभी दोनों टाइम दूध दे रही, गाभिन हो गई है दूसरे टाइम की।
आपका दूध कहाँ सेल होता है?
अपनी खुद की डेयरी भवानी मंडी में, श्री बालाजी दूध डेयरी, वहाँ पे जाता है।
कितने रुपए का दूध हो जाता होगा लगभग प्रतिदिन का?
हम ब्रीडिंग पे ध्यान दे रहे हैं तो थोड़ा दूध तो हम जो बच्चों को पिलाने के बाद जो बचता है वो निकलता है, पर 1 कुंटल सुबह 1 कुंटल शाम को हो रहा है अभी।
1 कुंटल सुबह, 1 कुंटल शाम को,
जी। इसमें आधा दूध अभी कोटा भी भेज रहे हैं और आधा दूध वहीं जा रहा है।
लगभग 2 कुंटल दूध हो जाता है प्रतिदिन का।
जी जी, प्रतिदिन 50 रुपये लीटर।
कितने रुपए के हिसाब से जाता है? 50 रुपये लीटर।
जी,
तो लगभग कितने रुपए का हुआ है? 10,000 का।
10,000 का।
10,000 का दूध हो रहा है प्रतिदिन का।
जी
भैंसों को ऊपर अगर मैं खर्चे की बात करूं, कितना खर्चा आ रहा है?
जी। खर्चा तो अभी टोटल मिला के देखो आप तो लगभग 8-8,500 का खर्चा है प्रतिदिन का, मजदूर वगैरह।
सिर्फ आपको 30,000 रुपये बच रहे हैं महीने के।
जी। अभी क्या है कि थोड़ा इस नया सिस्टम जोड़ रहे हैं ना, ब्रीडिंग के अलग बच रहे हैं ना, बच्चे बेच रहे वो अलग है ना।
क्योंकि हाँ, लोगों का यही सवाल होगा कि भाई इतना बड़ा कैपिटल लगा के हमें इतनी सी इनकम हो रही है। आप इनके फार्म पे देखो, अब लगभग 1 करोड़ से ज़्यादा के पशु होंगे, है ना?
जी जी
<coughs> लगभग 1 करोड़ तो आप मान के चलो, 1 करोड़ रुपए के पशु इनके फार्म पर हैं जो कि इन्होंने खुद ही तैयार किए हैं।
जी।
अब ब्रीड में ज़्यादा कमाई है या फिर दूध बेचने में?
ब्रीड में, दूध में तो आप जितना बेचोगे, ये अब जैसे अभी 2 कुंटल दूध निकाल रहे हैं और सारा निकालेंगे 3 कुंटल निकाल लेंगे, 10 की इनकम हो रही वहाँ 15 की हो जाएगी।
कैसे? हाँ।
तो अपन अगर साल के 2-3 बच्चे हर महीने के मान लो 2 बच्चे महीने के बेचेंगे तो अपना बच्चा जाता है 40,000 का, और जो पाड़ी होती है वो जाती है 1 लाख से ऊपर की।
देखो 1.5 लाख रुपए की तो आप पशु सेल कर रहे हो हर महीने।
हाँ, इसमें जाता है ना जैसे, और नाम भी होता है। अभी यहाँ विजिट पे कोटा से लगाकर उज्जैन, MP Ujjain से लेके राजस्थान कोटा तक के सब दिन में 100-150 आदमी रोज प्रतिदिन यहाँ देखने आते हैं। <coughs> नाम भी होता है। अब ये चार दांत है, पहली बार की जोटी भी आई हुई।
लोगों के ना एक फेल होने का कारण ये भी होता है मेरे अनुभव से कि लोग क्या करते हैं, पशुओं को खाने से पैसा बचाते हैं, कम दाना देते हैं, कम खिलाते हैं, कम दूध पिलाते हैं, कुछ नहीं होता, उनका पशु खराब हो जाता है, पशु बिल्कुल मरे मरे से होते हैं उनके फार्म पे, और कुछ नहीं होता, और सारी की सारी जो इनकम है वो बर्बाद कर लेते हैं लोग। ये देखो हाइट इस बेस की देखो आप कितनी भारी भरकम भैंस है बिल्कुल। ये चलो इधर आ जाओ।
कैमरे से डर रही है।
तो जैसे कि आपने बताया कि आपका दूध लगभग आपको 30,000 रुपए के आसपास बच जाते हैं, ठीक है।
जी।
भैंसे भी आप लोग सेल करते हैं?
भैंसे सेल करते हैं ना, भैंसे भी सेल करते हैं, बच्चे भी सेल करते हैं, बच्चियाँ भी सेल करते हैं।
सेल करते हैं। छोटे छोटे अगर बच्चे आप लोगों को चाहिए, बछड़ियाँ आप लोगों को चाहिए तो वो भी सेल करते हैं।
जी
आपके पास भैंसे कोई है फिर गाय का सिस्टम भी है?
नहीं, भैंसों का अभी तो गायों का तो, गायें तो अभी आ रही है और बिक रही है ज़्यादा, अधिकतर भैंसों का काम है जो फार्म पर रखते हैं, गायें तो ला के बेच देते हैं, ज़्यादा नहीं रखते हैं
हमने जब हमें आया था तो वहाँ पर एक सफ़ेद गाय जो है बिल्कुल देसी, वो देखी थी।
वो। जी जी। वो क्या हम इसलिए करते हैं कि जो भी यहाँ इस गांव में गायें बीमार होती है हम की निःशुल्क सेवा करते हैं।
अच्छा।
कोई सी गांव में किसी की भी गाय बीमार हो, चाहे किसी धनी की हो या अनार्थ गाय हो, जो भी हो, सबको बोल रखा जो गाय यहाँ ला के बांध देगा उसकी हम पूरी सेवा करेंगे और उसको स्वस्थ होने के बाद छोड़ेंगे।
देखो, एक भावनात्मक रूप से भी इस कार्य से जुड़ा होना भी एक बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ पैसा ही सब कुछ नहीं होता है।
ये हमारा निःशुल्क सेवा कैंप है।
इन्होंने एक यहाँ पर देसी जो गाय है उसको अपने dairy farm में बांधा है और बिल्कुल निस्वार्थ उसकी सेवा कर रहे हैं, क्योंकि उसको चोट लगी हुई थी पैर में। और हाँ,
पैर में चोट लगने के बाद संदीप भैया उसका इतना एक मतलब आधा फीट घाव था और उसमें हजारों कीड़े लग गए थे और हमने देखा उसके हजारों कीड़े थे, तो उसको हमने यहाँ बांधा और उसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं। आज 8वां दिन है, बिल्कुल
उसको चारा दाना भी खिला रहे हैं, उसके सारे पानी पिलाना, सब पूरी सेवा उसकी हो रही है।
मेडिसिन वगैरह सारी करके उसको अभी आपके सामने बिल्कुल घाव भरने को आ गया है।
जी जी। तो लोग क्या करते हैं ना, दाने से पैसा बचाते हैं, पशु को दूध नहीं पिलाने से पैसा बचाते हैं, होता कुछ नहीं है, पूरा का पूरा नुकसान होता है।
तो ये दूसरे ब्यांत की जोटी है जो आप देख रहे हो,
ये देखो, पूरे ब्यात में अगर एक भैंस का मैं दूध देखूं तो बचत कर करके आप लोग 1 लीटर अगर रोज बचाते हैं तो महीने में आप लोग 2-3 हज़ार रुपये का दूध बेच पाओगे। अगर वही दूध अगर आप बछड़ों को पिलाओगे तो वही बछड़ा आपका 1 लाख रुपए का सेल होगा। देखो, घुमा लो घुमा लो। कितने ब्यात की है?
दूसरे ब्यांत की।
दूसरे ब्यात में है। दूध कितना होगा इसका?
अभी इसका दूध है 15 लीटर जी।
15 लीटर। कितने दिनों में ब्याई को?
इसको 2.5 महीने हो गए।
2.5 महीने ब्याई हुई को हो गए। अच्छा अच्छा। ये देखो, जैसा कि इन्होंने बताया पूरा का पूरा अभी जो इनका फोकस है वो ब्रीडिंग के ऊपर। अच्छा, ब्रीडिंग के लिए आप इंसेमिनेशन का क्या करते हैं, मतलब बूल रखा है फिर?
बुल है ना अपने पास, वो जो 2 दांत बच्चा रख रखा है, खुद ने तैयार किया था, बहुत बढ़िया बच्चा है, उससे है।
कितना दूध होगा उसकी माँ का?
उसकी माँ का 22 लीटर दूध था जी, कांटे का तोला।
22 लीटर प्रतिदिन का। अच्छी बच्चे आ रहे हैं उसके?
वो अभी तो फर्स्ट बार आएंगे ना, अभी उसके हाँ 5-5 6-6 महीने गैप भी ना उसकी
अच्छा, फर्स्ट बार आएंगे। ये जो सारे मैं बछड़ी बछड़ियाँ देख पा रहा हूँ, ये कैसे पैदा हुआ है
ये उससे पहले जो बुल था अपने पास उसकी।
उसके हैं?
हाँ
आजकल जो कृत्रिम इंसेमिनेशन है, जैसे कि आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन हम कहते हैं, कृत्रिम गर्भाधान, उस पर आप कितना विश्वास करते हैं?
जी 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 जी, मैं 1% भी नहीं करता हूँ।
अच्छा, 1% भी नहीं करते। क्यों?
जितने भी कृत्रिम गर्भाधान करवाए थे, जिसने भी करवाए, सारे खाली जाते हैं।
मेरे खुद के घर पे पशु हैं, 3 बार एक भैंस को गाभिन करवाने के बाद उसको मुझे झोटे के पास लेके जाना पड़ा।
क्योंकि अधिकतर क्या हुआ संदीप भैया, जितने भी डॉक्टर हैं उसकी जो गैस की टंकी वगैरह जो उनका जो मेंटेनेंस सही नहीं रखते हैं, और वो जो सीमन लाते हैं वो भी सही सीमन नहीं लाते, एक्सपायर सीमन हो जाता है, उनकी केयर नहीं कर पाते हैं। तो जितने भाइयों ने AI कृत्रिम गर्भाधान जो कराते हैं वो मेरे हिसाब से तो 99% फेल जाते हैं, 1% किसी की किस्मत से सक्सेस हो जाता है। तो हम भी 1 साल से इसी का वेट किया था और जिसके बाद सक्सेस नहीं होने के कारण फिर हमने खुद बोलते तैयार दिया।
बुल पे ध्यान दिया।
और
दोस्तों, हम इस चीज़ के ऊपर नेगेटिविटी नहीं ला रहे हैं कि आप लोग करते हुए इंसेमिनेशन नहीं करवाएं। पूरी की पूरी जो गलती होती है वो होती है झोला छाप डॉक्टर की। हर कोई जिसने 1-2 महीने ट्रेनिंग ली है वही खुद ही डॉक्टर बन गया, जबकि डिग्री हासिल करने में लगभग आपको 3 साल या फिर 5 साल इसमें लगते हैं। कोई भी बंदा हो किसी भी डॉक्टर के साथ में घुमा 2-4 महीने, वही डॉक्टर बन जाता है। फिर वो अपना खुद का एक टैंक लाके dairy farm उसका इंसेमिनेशन का काम शुरू कर देता है। सरकारी अस्पताल से 20 रुपये का सीमन लाके पूरा का पूरा सीमन 500 रुपये में, 600 रुपये में यहाँ पर एक इंसेमिनेशन करता है बंदा। तो पूरा का पूरा ध्यान लोगों ने बिजनेस के ऊपर बना लिया है। हाथ से उसको टच कर रहे हैं, पता नहीं इसमें कौन सा सीमन है क्या है, सबका उन्होंने मिक्सचर कर दिया है। खुद डॉक्टर को नहीं पता होता कि यार इसमें कौन सी नस्ल का सीमन है, कौन से इसमें स्टेशन का सीमन है। तो एक तरीके से लापरवाही हमें देखने को मिलती है, जिसका भारी नुकसान मेरे किसान भाइयों को उठाना पड़ता है। मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि मेरी वजह से अगर आप लोगों को कुछ भी जानकारी अच्छी मिलती है तो आप लोगों का उससे अगर कुछ भी बेनिफिट होता है तो मुझे बहुत खुशी होगी।
रस्सी बंद।
तो सर जैसा कि आपने बताया dairy farming में ये सब होता है।
जी जी
कोई बंदा अगर कहीं से भी भैंस खरीद के लाया, कैसे उठे उसे अपने खूंटे पे सेट करे?
जी। सबसे पहले तो अपने खूंटे पर पशु रखते समय एक तो सबसे मेन चीज़ तो होती है कि जो जहाँ से लाया वो बंदा क्या खिला रहा था। मेन चीज़ 2-5 दिन तो वो वहाँ का जो है चारा पानी पर उसके पर ध्यान दे।
अच्छा।
अधिकतर जो है मारवाड़ की जो भैंसें आती है उनको बाजरी खाती है, अलग अलग जो है इलाके की पशु आते हैं वो अलग अलग चारा पानी खाते हैं, तो वो अलग अलग उस पर अपन को ध्यान देना पड़ेगा।
खाते हैं। इसका सबसे बेस्ट तरीका मैं बताता हूँ। जैसे कि आप इनसे ही पशु खरीद के लेके गए, इनके यहाँ पर 2 दिन आप उनका डाइट देखें कि ये क्या खिला रहे हैं, उसके बाद अपने घर पे भी उसे वही देने की कोशिश करें।
जी जी। सबसे मेन बात तो है कहीं से पशु लाए, मेन चीज़ ये है कि 2 दिन तो वहाँ पर रुक के दूध निकाले। हाट बाजार से dairy farming करने वाला कोई भी भाई है हाट बाजार से पशु ना खरीदे, क्योंकि हाट बाजार में पशु वही आते हैं जो कोई ना कोई दिक्कत होती है।
जी,
आज बारी नुक्स
भारी नुकसान का कारण से अगर आपको बचना है तो हाट से पशु खरीदना बंद कर दें।
कभी नहीं खरीदे, 2 पैसे ज़्यादा लगेंगे पर खूंटे से खरीदे, किसान के घर से खरीदे और पशु गारंटी में खरीदे।
जी जी,
पशु गारंटी में रहेगा, 2 दिन दूध निकाल के लोगे तो आपके साथ धोखा नहीं होगा। और हाट बाजार ये
ये आपका भूल है। हेलो सर, एक मैं देख पा रहा हूँ कि आपके पास ये मशीन पड़ी है चारा काटने की।
जी जी जी
काफ़ी सारे सवाल आते हैं किसानों के कि हम चारा कैसे काटे, कोटी मशीन कौन सी अच्छी रहेगी,
जी सर, मैं सभी किसान भाइयों को एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूँ। हमेशा किसान भाई रेगुलर मॉडल ट्रे मॉडल, इसका नाम है रेगुलर मॉडल ट्रे मॉडल, यही खरीदे। बहुत सारे भाई ब्लोअर मॉडल की इच्छा जताते हैं। आजकल हर आदमी आरामी हो गया और वो चाहता है कि मेरा जो है वो दूर फेंकने वाली जो ब्लोअर मॉडल होती है वो सक्सेस नहीं होती है। ये जो है मशीन है, ये अंदर जो गंडा से लगे हुए पत्ते फड़ना लगे हुए, ये वहाँ काट के छोड़ देती है, जो कुट्टी नीचे आ जाती है। ब्लोअर जो मॉडल होता है वो दूर फेंकता है तो उसमें पानी छोड़ता है, मशीन भी सड़ जाती है और जिसके बाद वो कुट्टी खराब हो जाती है, जो पशु कुट्टी नहीं खाते।
वो फेंकता है। दोस्तों जैसा कि आपने सुना होगा, कुछ बरसते हैं कुछ गरजते हैं, तो जो बरसते हैं वो गरजते नहीं हैं, तो वो सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए होता है। आपके फार्म पर अगर आप मशीन लेके आओगे तो महीना 2 महीना सक्सेस चलेगी, बाकी वो ख़राब हो जाएगी। मैंने आप लोगों को प्रताप dairy farm है, वहाँ पर 450 एनिमल है।
नंबर प्रताप जो है हरियाणा रोहाना में।
हाँ, हरियाणा का सबसे बड़ा dairy फार्म है, वहाँ पर भी वो उस मशीन का इस्तेमाल नहीं किया है। जब चाहो तो उनके पास तो इतनी कुट्टी होती है, दिन भर कुट्टी मशीन चलती है। एक जुगाड़ टाइप उन्होंने मशीन बना रखी है ऐसी, उससे ही उसकी उनकी कुट्टी होती है।
जी जी जी
आप चाइना मॉडल, यानी कि जैसे कि कहने का मतलब है कि अगर आप दिखावे पे ज़्यादा फोकस करेंगे तो आपका सारा काम बिगड़ जाएगा, ठीक है।
जी जी
तो आप लोगों को दिखावा नहीं करना है, आपको एक मजबूत आइटम चुनना है अपनी डेयरी के लिए।
जी सर, सबसे बेस्ट अब पूरा हरियाणा घूम लो आप, राजस्थान घूम लो, हर जगह ट्रे मॉडल, ब्लोअर मॉडल कई मशीन नहीं दिखेगी। जहाँ भी जाएंगे, 2 पशु है चाहे 4 पशु है, जहाँ भी है वो पर आपको सीधी इस पर टप नहीं होगा, ट्रे नहीं होगी, पर मशीन यही मिलेगी आपको, कहीं पे भी आप जाके देख लीजिए।
हाँ हाँ, देखो क्या प्राइस होगी इसकी?
ये सर मोटर सहित 30,000 रुपये प्राइस है इसकी, हेवी ड्यूटी, हेवी जी जी, बिना मोटर की इसकी 24,000 है।
मोटर से ही 30,000 रुपये। और जो फेंकने वाली मशीनें आती है ना, उसकी कीमत भी यही होती है।
हाँ, लगभग सेम आती है, पर वो जो है सूखे चारे में 1% वो काम आ सकती है, पर हरे चारे में तो वो मशीन एक दिन भी काम नहीं चलेगी।
जी जी।
ये है मोटा मोटा इसका। और कोई सी कहीं भी जाओ आप संदीप भैया, आप आए दिन डेयरियों पे घूमते हो, आपको पता है हर जगह ब्लोअर मॉडल मशीन कहीं नहीं मिलेगी, रेगुलर मॉडल ट्रे मॉडल ही मशीन मिलेगी
अच्छा, ये मशीनें आपके पास भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पड़ी हुई है, कोई अगर इन्हें खरीदना चाहता है तो कैसे खरीद सकता है?
जी। हाँ तो संदीप भैया, या तो यहाँ dairy farm पर आके देख के चालू करके खरीद सकता है, या फिर देखी हुई हो तो फ़ोन करके वो अपने घर पे मंगा सकता है।
नंबर बताओ।
9799123196 जी,
196। ठीक है, आपका एक ही मोबाइल नंबर है, वो भी मैं स्क्रीन पे भी इनको लगा दूंगा।
एक ही सेम, एक ही मोबाइल जी
एक बार आप हमें अपना बुलोर दिखा दें।
जी। ऐसे संदीप भैया मेरे पास मेट का काम भी है और चाप कटर का काम भी है। और मेट और चाप कटर काम इसलिए रख रखा क्यों एक अच्छी ब्रांड की जो है चाप कटर बेचते हैं और अच्छे ब्रांड के मेट भी अपन बेचते हैं। ये दो दांत बूले आप देखो आराम से पास आके, मुंह से दो दांत है,
ये देखो, ये देखो, ये देखो, अभी दूध के दांत टूट रहे हैं और कुछ नए दांत आ रहे हैं।
दो दांत बच्चा है, बहुत सिंपल बच्चा है, अभी तो इसको नाद भी नहीं पहना ही है, बिल्कुल साफ सुथरा बच्चा है।
देखो टेस्टिकल्स इसके आप देखें, बिल्कुल साफ सुथरा, नीचे से भी देखो, ये क्वालिटी पशु के अलावा यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर आप लोग सोच रहे हो कि हम लोग पैसे बचा बचा के dairy farming कर लेंगे तो ऐसा नहीं होता। नुकसान का कारण ही आजकल यही है, लोग आलसी होते जा रहे हैं। एक HF गाय और हम देख रहे हैं, नुकसान का कारण ये है कि आजकल लोग आलसी होते जा रहे हैं, उनको कम पैसे में ज़्यादा फायदा चाहिए।
HF गाय भी है और एक गिर गाय भी है।
ऐसे वो गलत पशु खरीद के ले आते हैं सस्ते सस्ते।
ये HF गाय मैंने 2020 में कोरोना काल से पहले खरीदी थी अभी तक ये दूध दे रही है, बीच में एक बार ब्याई है, सुबह इसने दूध निकाला इसका और शाम को बच्चा दे दिया इसने।
अच्छा अच्छा।
अभी तक दूध दे रही है। और HF ऐसे रखना नहीं चाहिए, देसी गाय का जो है पालन करना चाहिए, पर मैं इसको एक लक्ष्मी का रूप मानता हूँ और ये बिल्कुल अच्छी गाय है। और अपने यहाँ ये इसके साथ साथ मैं देसी गाय भी लाया गिर, उसको आप देख के बताओगे कि ये तो गाभिन है 4 महीने, जबकि अभी छोटी सी बछड़ी है।
दोस्तों अगर आप लोग dairy farming को ऐसे बिजनेस लेना चाहते हैं तो आपको HF में कोई फर्क नहीं करना चाहिए।
अब आप
ये देखो, ये देखो क्या उम्र होगी लगभग।
पीछे से दिखाओ आप, इसकी उम्र लगभग 1.5 साल होगी, खरीद के लाया, बिल्कुल फिक्स तो नहीं बता सकते हैं, एक मोटा मोटा आइडिया बता सकते हैं।
हाँ हाँ, आप इसकी उम्र देख के, शाइनिंग देख के पता कर सकते हैं लगभग 1.5 साल से ज़्यादा उम्र नहीं होगी।
और इसका अडर देखोगे आप संदीप भैया तो ऐसा लगेगा कि बच्ची 4 से 5 महीने गाभिन हो।
देखो अच्छा 5 थे नहीं इसके।
हाँ, एक बच्चे वो आता है, गायों में आता है, छोटा सा जो थन आता है।
हाँ छोटा सा एक वो आ गया एक ऐसे ही।
जी जी, ये गिर नस्ल की गाय है, बच्ची है,
देखो ये देखो काफ़ी शानदार है, शाइनिंग वाइनिंग पूरे।
अडर बहुत शानदार है इसका।
ये देखो अब इसके छोटी सी उम्र में देखो इसका अडर देखो, ऐसे लगेगा जैसे कोई गाय हो। ये हाँ
दूध देती का अभी बच्ची है,
देखो
पर dairy farm में इतने पशु पाल रहे हैं तो कम से कम एक गाय देसी भी पालना जरूरी है।
जी जी।
और इनके दर्शन से ही सारा काम होता है, गौ माता का दर्शन ही सब कुछ है।
चलो तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। एक ही वीडियो में पूरा का पूरा dairy farm कवर करना संभव नहीं है, तो मैं आप लोगों को इनका एक और वीडियो दिखाऊंगा जिनमें कि सारे के सारे जो इनके पशु हैं वो आप लोगों को देखने को मिलेंगे, उनकी क्वालिटी के साथ में क्या कुछ उनकी खासियत है। तो अगर आप लोगों का फिर भी कोई सवाल है कमेंट में आप लोग लिखें, उसका जवाब भी आप लोगों को ज़रूर दूंगा। Thank you दोस्तों।
नमस्कार।